बार बार जुकाम होना, ये समस्या बहुत सारे लोगों को है कि उनको बार बार जुकाम हो जाता है, यानी कि महीने में दो से तीन बार उनको जुकाम होता है। तो आप ये बात समझ लीजिए कि हमारा शरीर हमें संकेत देता है कि हमारे शरीर को जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो चीज़ें हमको नहीं मिल पाती हैं, यानी कि सबसे बड़ा हाथ होता है यहाँ पर इम्यूनिटी का। अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो आपको बार बार जुकाम होगा, सर्दी, खांसी, बुखार या और भी जो भी चीज़ें हैं वो आपको इम्यूनिटी कमज़ोर होने पर ही ज़्यादा असर डालेंगी आपके शरीर पर। तो इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि जब आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है तो क्या-क्या लक्षण आपको दिखाई देते हैं, सर्दी जुकाम आपको बार-बार क्यों होता है और इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों आप सभी लोग वीडियो पर बने रहिएगा, हमारी वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो सबसे बड़ा कारण है यहाँ पर हमारी इम्यूनिटी, और इम्यूनिटी खराब होने पर हमारे शरीर में बहुत सारे लक्षण होते हैं जो कि दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि बॉडी मसल्स का कमज़ोर होना, हड्डियों का कमज़ोर होना, बॉडी में दर्द रहना, बार-बार जुकाम होना, पेट साफ नहीं होना, ये सारी चीज़ें हमको नज़र आती हैं कि जब हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है तो हमारा शरीर हमको पहले से ही बताना शुरू कर देता है कि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है। तो इम्यूनिटी को आप कैसे बढ़ाएंगे, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आपको सबसे ज़्यादा प्रोटीन के ऊपर ध्यान देना होगा दोस्तों। अगर आप प्रोटीन भरपूर मात्रा में लेंगे तो आपकी इम्यूनिटी सिस्टम जो रहेगा वो मजबूत बनेगा और जिससे आपको बार-बार जुकाम नहीं होगा। आपकी बॉडी को उसके वजन के हर किलो का एक ग्राम प्रोटीन ज़रूरी होता है, लेकिन हर कोई काउंट करके प्रोटीन नहीं लेता। ऐसे में प्रोटीन की कमी होना नेचुरली है, जिसे खान पान की मदद से ठीक किया जा सकता है। प्रोटीन की कमी होने पर शरीर में भी कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, जिससे समझा जाता है कि ये हमारी इम्यूनिटी को कमज़ोर कर रहा है और हमारे शरीर में प्रोटीन की कमी है। जैसे बार-बार सर्दी जुकाम होने पर कमज़ोर इम्यूनिटी का कारण है इसका, ऐसा ही समझा जाता है। इम्यूनिटी बूस्ट करने वाले फूड्स हम लोग खाने लगते हैं, लेकिन लो इम्यूनिटी की एक वजह प्रोटीन की कमी भी होती है। इसलिए अगर आपको लगता है कि बार-बार जुकाम हो रहा है तो प्रोटीन इंटेक को बढ़ा दें, ये समस्या ऑटोमेटिक ही खत्म हो जाएगी। इसके लिए आप दूध, दही, पनीर, सोयाबीन जैसी चीज़ों का सेवन करें तो आपके शरीर में प्रोटीन बढ़ेगी और आप को बार बार जुकाम नहीं होगा। अगर आपके शरीर में प्रोटीन की कमी है तो आप ज़्यादा एनर्जेटिक नहीं फील करेंगे। आपको हमेशा थकान थकान सी महसूस हो, होगी, शरीर में एनर्जी की कमी महसूस होगी। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप प्रोटीन युक्त भोजन करें और प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाएँ। अगर आप प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाते हैं तो सर्दी जुकाम के साथ साथ आपके जो बाल हैं वो भी अच्छे होते हैं, आपके नाखून हैं वो भी अच्छे होंगे, आपके बाल बार बार नहीं टूटेंगे, नाखून भी नहीं टूटेंगे, नाखून मज़बूत दिखेंगे और बाल भी लंबे, काले और घने भी होंगे दोस्तों। प्रोटीन का अगर आप इंटेक करेंगे तो आपको बार बार जुकाम तो होगा नहीं। दूसरी चीज़, अगर आप मोटापे की समस्या से परेशान हैं, मीठा खाने से परेशान हैं, आप कोशिश करते हैं कि मीठा ना खाएँ लेकिन फिर भी आप मीठा खाते हैं तो ये सब चीज़ें होती हैं प्रोटीन की कमी से बार बार मीठा खाने का मन करता है। प्रोटीन की कमी होने पर ही कार्बोहाइड्रेट से भरपूर फूड या मीठा खाने का मन होता है। ऐसे में ज़रूरी है कि अपनी डाइट में प्रोटीन की मात्रा को बढ़ा लें तो इससे आप मोटापे की समस्या से भी छुटकारा पा जाएँगे और आप बार बार जुकाम होने की समस्या से भी छुटकारा पा जाएँगे। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि अगर आप प्रोटीन को बढ़ा लेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सुधर जाएँगी और आप पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करेंगे। तो अगर आप प्रोटीन को बढ़ाएँगे तो आपको बार बार जुकाम नहीं होगा। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।